नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है Reasoning by Anil Sir में। आज हम हरियाणा जीके का पहला पार्ट पढ़ेंगे, राष्ट्रीय उद्यान व वन्य जीव अभ्यारण्य। हरियाणा में राष्ट्रीय उद्यान दो हैं दोस्तों। पहला है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान। ये सबसे पहले पक्षी अभ्यारण्य था, परंतु उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ नवासी में डॉक्टर सलीम अली की मेहनत से इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। ये कहाँ पर है दोस्तों? गुरुग्राम में। दूसरा है दोस्तों कलेसर राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ है? ये है दोस्तों यमुनानगर में। देखो सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गुरुग्राम में। कहाँ? उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में इसको डॉक्टर सलीम डॉक्टर सलीम अली की मेहनत से इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। कलेसर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? यमुनानगर में। ये लाल जंगली मुर्गे के लिए प्रसिद्ध है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ नवासी में गुरुग्राम में डॉक्टर सलम, सलीम अली की मेहनत से इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। कलेसर राष्ट्रीय उद्यान यमुनानगर में लाल जंगली मुर्गे के लिए प्रसिद्ध है। ये कितने क्षेत्र में फैला हुआ है? ग्यारह हजार पाँच सौ सत्तर एकड़ में फैला हुआ है। कलेसर राष्ट्रीय उद्यान अगर तुमसे पूछे कि सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो कलेसर राष्ट्रीय उद्यान, क्योंकि दो ही है, उसकी लंबाई कितनी है? ग्यारह हजार पाँच सौ सत्तर एकड़ में फैला हुआ है। अब वन्य जीव अभ्यारण्य हरियाणा में दोस्तों आठ हैं। सबसे पहले इनके नाम लिख लेते हैं। देखो कलेसर, दूसरा है वीर शिकारगढ़, वीर शिकारगढ़, तीसरा है दोस्तों छिलछिला, छिलछिला, चौथा है नहार दोस्तों, पांचवा है अबूब शहर, अबूब शहर, छठा है खप्परवास, खप्परवास, सातवां है भिंडावास, भिंडावास और आठवां है खोल ही रैतान, खोल ही रैतान। अब देखो दोस्तों, सबसे पहले हमें बात करते हैं भाई राष्ट्रीय उद्यान हमारे पास दो हैं। एक सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गुरुग्राम में। सबसे पहले इंदिरा गांधी के टाइम पे इसको उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। किसकी मदद से? डॉक्टर सलीम अली की मेहनत से। दूसरा है कलेसर राष्ट्रीय उद्यान यमुनानगर में है। इसकी लंबाई 11,570। तुमसे पूछे सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? दो ही हैं, तो आंसर आएगा कलेसर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? यमुनानगर। ये लाल जंगली मुर्गे के लिए प्रसिद्ध है, ये लाल जंगली मुर्गे, लाल जंगली मुर्गे के लिए प्रसिद्ध है। अब देखो वन्य जीव अभ्यारण्य, पहला है कलेसर, दूसरा है वीर शिकारगढ़, तीसरा है छिलछिला, चौथा है नहार, पांचवा है अबूब शहर, छठा है खप्परवास, सातवां है भिंडावास और आठवां है खोली रैतान। अब देखो कलेश्वर कहाँ, कलेसर कहाँ है दोस्तों? कलेसर है यमुनानगर में। वीर शिकारगढ़, वीर शिकारगढ़, वीर शिकारगढ़ कहाँ है? पंचकुला में। छिलछिला, छिलछिला कहाँ है दोस्तों? कुरुक्षेत्र में। नहार कहाँ है दोस्तों? रेवाड़ी में। और अबूब शहर कहाँ है दोस्तों? सिरसा में। और खप्परवास शहीदों का शहर झज्जर, झज्जर में। भिंडावास कहाँ है दोस्तों? झज्जर में। और खोली रैतान, खोली रैतान कहाँ है दोस्तों? पंचकुला में, पंचकुला में। अब सबसे पहली बात, ये तो आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, आपको याद कैसे होगा ये जरूरी है। अब देखो कलेसर, अब एक बात बताओ, जैसे कलेसर मैं बोल दूं यमुना नदी, यमुना नदी पे कलेश होता रहता है हमेशा, यमुना नदी पे हमेशा कलेश होता रहता है दोस्तों, यमुना नदी पे हमेशा कलेश होता रहता है। तो क्या बोल दूं? यमुना नगर। कलेसर कहाँ है दोस्तों? यमुना नगर में। वीर शिकारगढ़, अब एक बात बताओ, शिकार हम कहाँ करेंगे दोस्तों? आपको पता है घर पे कर नहीं सकते, जंगल में करेंगे। तो सबसे ज़्यादा जंगल कहाँ है दोस्तों? पंचकुला में। तो वीर शिकारगढ़, शिकार कहाँ करेंगे? पंचकुला में। कलेश कहाँ होता है? यमुना नगर में। छिलछिला कुरुक्षेत्र में। आपको पता है महाभारत का युद्ध 18 दिन चला था, उसमें लोगों को चीर दिया था, फाड़ दिया था, खून ही खून हो गया था, तो छिलछिला काट दिया था। तो छिलछिला कहाँ याद हो जाएगा? कुरुक्षेत्र। अब देखो नहर, नहर कहाँ है दोस्तों? रेवाड़ी में। कैसे याद करेंगे? नहर में रेवड़ी फेंक दी, नहर में दोस्तों रेवड़ी फेंक दी। देखो अबूब शहर, अबूब शहर, अबूब शहर सिरसा में। जब आप हरियाणा का मैप देखोगे तो सिरसा एक अलग ही लगेगा आपको, अलग, जैसे ये हरियाणा का नाम ही नहीं अलग से ही आ रहा था। तो क्या याद कर लेंगे? अबूब शहर आपको पता है सबसे पश्चिमी, पश्चिमी गांव है, आप जानते हो चौटाला, चौटाला पश्चिमी, सबसे पश्चिमी गांव हरियाणा का कौन सा है दोस्तों? चौटाला। और कहां पर है वो? सिरसा में। तो अबूब शहर कैसे याद करेंगे? सिरसा में। खप्परवास, भिंडावास दोनों पास पास में, जब मैप खोलोगे आप इसको डालोगे नेट पे तो दोनों पास पास चार पाँच किलोमीटर का अंतर है। खप्परवास, भिंडावास शहीदों का शहर भी कहलाता है। भिंडावास और खप्परवास दोनों कहाँ है दोस्तों? झज्जर में। देखो भिंडावा भिंडावास है ना, एक अपनी सुंदर झील के लिए भी प्रसिद्ध है, सुंदर झील के लिए भी प्रसिद्ध है। दो तीन बार क्वेश्चन पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसमें वो सुंदर झील के लिए प्रसिद्ध है? कौन सा है दोस्तों? भिंडावास। खोली रैतान, खोली रैतान आपको याद है कि सलमान खान हिरन को मार करे जेल भी गए थे उसमें। अब एक बात बताओ, कौन करेगा ऐसा काम? खोली रैतान, खोली रैतान की बात आई तो शैतान जैसा काम कौन करेगा? जो शिकार करेगा वही है। अब देखो हमने पढ़ा था वीर शिकारगढ़ पंचकुला में, खोली रैतान कहाँ है दोस्तों? पंचकुला में। खोली रैतान कहाँ पर दोस्तों? अब जैसे तुमसे पूछ ले सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है दोस्तों? कलेसर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? यमुनानगर। कलेश कहाँ होता है? यमुनानगर में, ग्यारह हजार पाँच सौ सत्तर। और तुमसे पूछ ले सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? छिलछिला। ये इकहत्तर एकड़ में फैला हुआ है दोस्तों, इकहत्तर एकड़ में फैला है। छिलछिला कहाँ पर है दोस्तों? कुरुक्षेत्र में। अब सबसे बड़ा, सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है दोस्तों? अबूब शहर। अबूब शहर लगभग उनतीस हजार, उनतीस हजार एकड़ में फैला हुआ है। ध्यान रखना, राष्ट्रीय उद्यान का है सबसे बड़ा ग्यारह हजार पाँच सौ सत्तर, परंतु अबूब शहर सिरसा एक वन्य जीव अभ्यारण्य है, इसकी लंबाई कितनी है? उनतीस हजार दोस्तों, इसकी लंबाई कितनी है? उनतीस हजार। इसको अबूब शहर सिरसा को वनों की नगरी भी कहते हैं, अबूब शहर सिरसा को वनों की नगरी भी कहा जाता है। अब देखो याद कैसे करेंगे दोस्तों, एक बार दोबारा बता देते हैं। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान पहले पक्षी अभ्यारण्य था, परंतु डॉक्टर सलीम अली की मेहनत से उन्नीस सौ नवासी में इंदिरा गांधी के टाइम में इसको राष्ट्रीय उद्यान के रूप में चुना गया। ये कहाँ पर है? गुरुग्राम में। कलेसर राष्ट्रीय उद्यान यमुनानगर में। कलेश कहाँ होता है? यमुनानगर में। अगर तुमसे पूछे सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो कलेसर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है दोस्तों? यमुनानगर में। इसकी लंबाई कितनी है? ग्यारह हजार पाँच सौ सत्तर एकड़ में फैला हुआ है। अब देखो आठ राष्ट्रीय अभ्यारण्य है, आठ है ना, सॉरी वन्य जीव अभ्यारण्य है भाई आठ हरियाणा में। पहला कलेसर, दूसरा वीर शिकारगढ़, तीसरा छिलछिला, चौथा नहर, पांचवा अबूबशहर, छठा खप्परवास, सातवां भिंडावास, आठवां खोली रैतान। याद कैसे करेंगे तुमसे पूछ ले। सबसे छोटा, सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य, सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है दोस्तों? छिलछिला। कितनी लंबाई इसकी? इकहत्तर एकड़ में फैला हुआ। कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र में। सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? अबूब शहर सिरसा में। कितनी लंबाई है? लगभग उनतीस हजार। ये राष्ट्रीय उद्यान से भी बड़ा है दोस्तों। अब देखो कलेसर, कलेश कहाँ होता है दोस्तों? यमुनानगर में। वीर शिकारगढ़, शिकार कहाँ करेंगे? सबसे ज्यादा वन होंगे, और सबसे ज्यादा वन कहाँ पर है दोस्तों? पंचकुला में। छिलछिला कुरुक्षेत्र में, तुम्हें पता है चीर दिया था महाभारत के युद्ध में, कहाँ हुआ था? अठारह दिन कुरुक्षेत्र में। नहर, रेवड़ी फेंक दी थी किसमें? नहर में। कहाँ पर है? रेवाड़ी। अबूब शहर एक दूर का शहर लग रहा है। हरियाणा का जब नक्शा देखेंगे तो सिरसा एक सबसे अलग दिखाई देता है। हरियाणा का सबसे पश्चिमी गांव होगा चौटाला। आप भी जानते हो पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला का गांव है, पूर्व उप प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल का भी गांव है। खप्परवास भिंडावास शहीदों का शहर झज्जर। वास और वास दोनों पास पास हैं, दो चार किलोमीटर का अंतर है। खोली रैतान, शैतान शैतान जैसा काम कौन करेगा दोस्तों? कहाँ पर है? वनों में हिरन का शिकार सलमान खान ने किया था, तो उसे याद कर लेंगे। पंचकूला कहाँ पर है दोस्तों? पंचकूला। तो आज ये हरियाणा का पहला वीडियो दोस्तों, बहुत बहुत चीज़ आएंगी तुम्हारे पास, क्योंकि हरियाणा पुलिस की वैकेंसी की लगभग जनवरी में एग्जाम होगा इसका। तो हमने आज पहला टाइप पहला प्रकार डाला, बहुत जल्दी दो ही मिनट में याद हो जाएंगे। इसका दूसरा जो टाइप आएगा, दूसरा वो कल आएगा दोस्तों। आज के लिए इतना ही।